नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। हमने अपने प्रीवियस क्लास के अंदर इंजीनियरिंग सर्विस एग्ज़ाम ईएससी की जो एग्ज़ाम हुई है, इसके पेपर सॉल्यूशन को हम लोग डिस्कस कर रहे थे। ईएससी 2020 का जो हम लोग पेपर सॉल्यूशन, सिविल इंजीनियरिंग का पेपर सॉल्यूशन डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने प्रीवियस क्लास के अंदर 20 क्वेश्चंस को ऑलमोस्ट कंप्लीट करवा दिया था। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को Part-2 के हिसाब से आगे के क्वेश्चन डिस्कस कराऊंगा। ईएससी की एग्ज़ाम की बात करें तो ईएससी की जो एग्ज़ाम होती है वो तीन फेज में होती है। एक जो है आपका प्रीलिम्स एग्ज़ाम होता है, दूसरा जो है मेंस एग्ज़ाम होता है और तीसरा जो है वो इंटरव्यू एग्ज़ाम होता है। ईएससी के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई भी स्टेट एग्ज़ाम के अंदर आपको बेनिफिट मिलेंगे। खास करके मेरा फोकस जो है Gujarat public service commission GPSC exam के लिए भी होगा। ये जो वीडियो है वो जीपीएससी एग्ज़ाम के लिए भी उतना ही बेनिफिट है, क्योंकि इंजीनियरिंग सर्विस एग्ज़ाम जो है यूपीएससी के द्वारा लिया जाने वाला एग्ज़ाम होता है और ये सबसे टफ एग्ज़ाम कह सकते हो कि इंजीनियरिंग के अंदर सबसे टफ एग्ज़ाम जो है वो ईएससी एग्ज़ाम होता है। उसके बाद कोई भी स्टेट सर्विस की एग्ज़ाम होती है। तो पूरा का पूरा पैटर्न जो है इंजीनियरिंग सर्विस का ही पैटर्न जो है वो जीपीएससी भी फॉलो करती है, जिसके अंदर गुजरात इंजीनियरिंग सर्विस जीईएस के अकॉर्डिंग एग्ज़ाम लिया जाता है। जीईएस की बात करें तो गुजरात इंजीनियरिंग सर्विस के अंदर जीईएस गुजरात इंजीनियरिंग सर्विस के अंदर भी जो एग्ज़ाम जो है वो तीन फेज में होता है। एक होता है प्रीलिम्स, दूसरा होता है मेंस और तीसरा होता है इंटरव्यू। प्रीलिम्स की बात करें तो प्रीलिम्स जो है उसके अंदर भी 200 मार्क्स का नॉन टेक्निकल, 300 मार्क्स का टेक्निकल। मेंस के अंदर भी जहाँ पे 5 पेपर आपको मिलने देखने को मिलते हैं। मेंस के अंदर जो है आपको एक पेपर गुजराती का मिलेगा, एक पेपर इंग्लिश का मिलेगा और 3 पेपर जो है वो सिविल इंजीनियरिंग के मिलेंगे और उसके बाद फिर इंटरव्यू होगा। इसमें एक खास बात यह है कि प्रीलिम्स के जो मार्क्स हैं only for selection, only for the, uh, give the opportunity for the mains exam. ये एक सिलेक्शन एग्ज़ाम होता है, स्क्रीनिंग एग्ज़ाम होता है, जो मेंस एग्ज़ाम में जो लोग बैठने, जो लोग प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हैं वो लोग मेंस एग्ज़ाम में बैठते हैं। और अब मेंस एग्ज़ाम और इंटरव्यू को मिला के जो मेरिट बनता है वो फाइनल सिलेक्शन के लिए मेरिट बनता है। मतलब प्रीलिम्स के जो मार्क्स हैं वो मेंस, अ, इन सिलेक्शन के अंदर कंसीडर नहीं किए जाते हैं गुजरात इंजीनियरिंग सर्विस में। बट इंजीनियरिंग सर्विस जो यूपीएससी के द्वारा ली जाती है उसके अंदर सभी जो है मार्क्स कंसीडर किए जाते हैं। तो आपको ये short notice, short notification regarding the exam pattern के बारे में आपको बता चुका हूँ। आइए हम लोग डिस्कस करते हैं question number 21। The deflection delta of the close coil helical spring is.
एक स्प्रिंग है और स्प्रिंग का जो डिफ्लेक्शन है डेल्टा, वो कितना होगा? तो डेल्टा डिफ्लेक्शन, जैसे मान लीजिए कोई भी स्प्रिंग है तो उसका डिफ्लेक्शन कितना होगा वो हमें जानना है। अब यहाँ पे कुछ टर्म्स दिए गए हैं। डब्लू जो है वो एक्सियल लोड है, मतलब स्प्रिंग के ऊपर जो लोड लग रहा होगा एक्सियल लोड। Are जो है रेडियस ऑफ the coil है, कॉइल का जो रेडियस है वो आर है। ये क्वेश्चन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल से है दोस्तों। तो मैं क्वेश्चन के साथ साथ वो क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ है, कौन से सब्जेक्ट से आया हुआ है, वो भी मैं आपको बताते चलूँगा, जिससे आपको क्लियर कट आइडिया आ जाएगा कि हाँ कौन से सब्जेक्ट को अपने को ज़्यादा फोकस करना है। यदि आप कोई भी सब्जेक्ट स्टडी कर रहे हो तो उस सब्जेक्ट को पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर करते हुए स्टडी कीजिए और उसके साथ साथ क्वेश्चन ज़रूर लगाना है। जितने क्वेश्चंस आप लगाओगे उतना ही आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। एन जो है वो number of turns of the coil, C is a modulus of rigidity and D is a diameter of the wire of the coil. देखते हैं स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है। यदि कोई स्प्रिंग है, स्प्रिंग के अंदर स्ट्रेन एनर्जी का क्या फॉर्मूला होता है, तो tau square L upon two G J, tau square L upon T square L upon two G J. T जो होता है वो होता है टॉर्क, एल जो है वो लेंथ ऑफ द कॉइल है, <clears throat> जी जो है वो मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी बोल सकते हो, और जे जो है वो आपका पोलर मोमेंट, जे जो है पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, ठीक है। तो T, T square L upon two G J, T जो है torque, torque is equal to P square R square two pi R N, L जो है लेंथ ऑफ द स्प्रिंग जो है वो उसको बोला गया है two pi R N, and J जो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जे की वैल्यू जो है वो pi by thirty two D raise to four है। पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, तो polar moment of inertia is equal to summation of I X X axis plus I Y Y axis. I X S क्या होगा सर्कुलर सेक्शन के लिए pi by sixty four D raise to four, और आई वाई वाई भी सेम होगा pi by sixty four D raise to four, दोनों को सम करेंगे तो pi by thirty two D raise to four अपने को मिल रहा है। तो स्ट्रेन एनर्जी निकालने, निकाल सकते हैं, यहाँ से हम लोग चेक कर पा रहे हैं स्ट्रेन एनर्जी अपने को इतना मिल रहा है। Strain energy in the spring कितना मिल गया, thirty two P square R raise to three into N divided by G D raise to four. अब हमें निकालना क्या है, तो हमें डिफ्लेक्शन निकालना है। स्ट्रेन एनर्जी मिल गया है, डिफ्लेक्शन निकाल देना है। तो with respect to loading, loading के हिसाब से <clears throat> कास्टिग्लियानो थ्योरम क्या बोलता है, तो delta is equal to del U upon del P, delta is equal to del U upon del P means जो स्ट्रेन एनर्जी है उसको <clears throat> लोड के हिसाब से, पी के हिसाब से आप एक बार डेरिवेटिव कर दीजिए तो आपको डिफ्लेक्शन मिल जाएगा। तो del is equal to del U upon del P, del upon del P, तो पी पी का जो है, पी के रिस्पेक्ट में हमें जो है डिफ्रेंसिएशन कर देना है। तो पी के रिस्पेक्ट में हम यदि डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो thirty two P square R raise to N upon G D raise to four. जैसे ही आप जो इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्सटी फोर। अब पी स्क्वायर है तो पी की जगह पे टू पी आ जाएगा, sixty four P R cube upon N into G D raise to five. G is equal to C is equal to modulus of rigidity. तो delta is equal to sixty four P R cube into N divided by G D raise to four. तो ये हमें मिल गया है हमारा डिफ्लेक्शन। तो डिफ्लेक्शन निकालने के लिए कास्टिग्लियानो थ्योरम जो है वो एप्लीकेशन है। यहाँ से कास्टिग्लियानो थ्योरम आप देख पा रहे हो कि strain energy with respect to loading, strain energy को लोड के हिसाब से डिफ्लेक्शन करवा दीजिए। <clears throat> यहाँ पे P जो है वो W लोड यहाँ पे लिया गया है और C is equal to G लिया गया है। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। आप डायरेक्टली फॉर्मूला भी याद रख सकते हो, सिक्सटी फोर डब्लू आर की power three N upon G D raise to four. Sixty four यदि आपको डायरेक्टली याद रहता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद रहता है तो इस तरीके से आप जो है कैलकुलेट कर सकते हैं। <clears throat> चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। Next question, question number twenty two. A closely coil helical spring of round round steel, a closely coil helical spring of round steel wire five M M in the diameter. एक वायर है जिसका डायमीटर फाइव एम एम दिया गया है, having twelve complete coil of fifty M M mean diameter, और उसके अंदर ट्वेल्व जो है कंप्लीट कॉइल है, कॉइल का डायमीटर जो है वो फिफ्टी एम एम है। Subjected to the axial load hundred newton, उसके ऊपर हंड्रेड न्यूटन का एक्सियल लोड लग रहा है। If the modulus of rigidity is eighty giga pascal, the deflection of the spring is. Same question, अभी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला कैलकुलेट किया था, मतलब डिराइव किया हुआ था। अब उसी डिफ्लेक्शन के फॉर्मूले से क्वेश्चन बन गया है। तो डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला आपको याद रखना है, delta is equal to sixty four W R cube N divided by G D raise to four. क्या होगा, sixty four W R cube N upon G D raise to four. Okay, W loading का बात करते हैं तो हंड्रेड किलो न्यूटन का लोड दिया है, मल्टीप्लाई पी, पी जो है वो हंड्रेड दिया हुआ है। आर की वैल्यू की बात करें तो आर जो है वो कॉइल का डायामीटर है, कॉइल का डायामीटर पच्चीस है, तो रेडियस जो है हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो हाफ हो जाएगा, फिफ्टी है, हाफ कर देंगे तो रेडियस मिल जाएगा twenty five. Okay, number of turn जो है वो ट्वेल्व दिया है, नंबर ऑफ टर्न जो है वो ट्वेल्व दिया है, और G D raise to four, G की वैल्यू हमें एटीन एटी दी है, डी जो है डायामीटर, अ, हमें जो है closely coil helical spring of round steel wire, wire का जो डायामीटर है वो हमें जो है 5 दिया हुआ है, ठीक है। तो डायामीटर जो है वो 5 दिया हुआ है, तो आप जो है इसका डायामीटर यूज़ कर सकते हैं 5 की पावर 4। तो इस तरीके से आप जो है पूरा का पूरा कैलकुलेट कर सकते हैं। डिफ्लेक्शन मिल जाएगा आपको ट्वेंटी फोर एम एम। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा चीज़ें, जो कुछ भी मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आप स-, आप सभी लोगों को समझ में आ रहा होगा। यदि नहीं समझ में आ रहा है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। <clears throat> फॉर्मूला आपको याद रखना है, जितने भी फॉर्मूले हैं फॉर्मूला बेस्ड काफ़ी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो एक बार फिर से कमेंट बॉक्स में ये फॉर्मूला देख कर लिख लीजिए। Sixty four W R cube N upon G D raise to five. D जो है वो वायर डायमीटर है और आर जो है वो रेडियस है कॉइल का, ठीक है, ये चीज़ें याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। A hollow shaft of external and the internal diameter are 100 mm and 40 mm respectively. एक होलो शाफ्ट है, एक इस तरीके से शाफ्ट है जिसका इंटरनल और एक्सटर्नल डायमीटर जो है दिया हुआ है। External diameter 100 mm, internal diameter 40 mm respectively. Is transmitting the power at 120 RPM, और वो पावर को ट्रांसमिट कर रहा है 120 आरपीएम में। If the stress shearing is not subjected not exceed to 50 mega pascal, यदि उसके अंदर शियरिंग स्ट्रेस जो है वो 50 मेगा पास्कल से बड़ा नहीं होना चाहिए, the power the shaft can transmit. तो हमें पावर जो है वो कैलकुलेट करना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। देखते हैं तो tau max is equal to sixteen T upon pi D cube. Okay, क्या होता है, T is equal to, uh, shear stress, tau is equal to pi by sixteen into tau D cube, यही फॉर्मूला होता है। Tau is equal to pi by sixteen into, sorry T is equal to, यहाँ पे टाउ की जगह पे टी आएगा, तो T is equal to pi by sixteen into tau D cube, ये फॉर्मूला होता है टॉर्क का। शाफ्ट के अंदर जो टॉर्क जनरेट होता है उसका फॉर्मूला ये होता है। तो हमें जो है टाउ मैक्सिमम निकालना है।
कैलकुलेट कर लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं फॉर्मूला आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो tau max is equal to sixteen T upon pi D cube bracket में one minus D one D internal upon D external raise to four. Okay, तो आप इसको के सपोज कर लेते हैं D internal divided by D external को, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। वैल्यू इसके अंदर पुट कर दीजिए। टाउ मैक्स जो है हमें मैक्सिमम टॉर्क जो है वो फिफ्टी दिया हुआ है, सिक्सटीन इंटू टी, टी हमें निकालना है टोर्जन, टोर्जन निकालेंगे तो डायरेक्टली टोर्जन के साथ साथ पावर निकल जाएगा। Pi into D external D naught square, D external का power three, one minus forty upon hundred to the power four. Torque की वैल्यू हमें मिल गई है न्यूटन इंटू एम एम के अंदर। पावर का फॉर्मूला होता है P is equal to two pi N T upon sixty, two pi N T upon sixty. Power का फॉर्मूला लगा दीजिए two pi N T upon sixty, तो पावर की वैल्यू आपको मिल रही है यहाँ पे वन हंड्रेड ट्वेंटी किलो न्यूटन। दो फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, T is equal to pi by sixteen tau D cube, यदि होलो डायमीटर है तो डी क्यूब ब्रैकेट में one minus D internal divided by D external का पावर फोर, ये पावर फोर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A circular beam of hundred M M diameter, एक सर्कुलर बीम है जिसका डायमीटर हंड्रेड एम एम है, is subjected to the shear force of thirty kilo newton, और थर्टी किलो न्यूटन का उसके ऊपर सीयर फोर्स लग रहा है। The maximum shear stress will be nearly, shear stress हमें जो है वो कैलकुलेट करना है। सर्कुलर बीम है, एक सर्कुलर बीम है लगभग, उसके, उसका जो डायामीटर है वो हंड्रेड एम एम इसका डायामीटर है, तीस किलो न्यूटन का उसके ऊपर सीयर फोर्स लग रहा है, तो मैक्सिमम सीयर स्ट्रेस कितना होगा, मैक्सिमम सीयर स्ट्रेस आपको कैलकुलेट करना है। कैलकुलेट कर सकते हैं मैक्सिमम सीयर स्ट्रेस, तो tau max is equal to four by three F upon A, tau max is equal to four by three F upon A. Maximum shear stress circular section के लिए हमें पता है <clears throat> tau max is equal to four by three into tau average, यही होता है। और टाउ एवरेज का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया। फोर्स हमें दिया है, एरिया हम कैलकुलेट कर सकते हैं, डायमीटर दिया हुआ है, वहाँ से हम जो इसको आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। सिंपल क्वेश्चन था। याद रखने के बाद ये है कि जो सर्कुलर सेक्शन है तो tau max is equal to four by three into tau average, और टाउ एवरेज का फॉर्मूला होता है वन पॉइंट, टाउ एवरेज का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया। ओके, यहाँ से आप जो है ध्यान दे सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। Question number 25, a cantilever beam A B, एक कैंटिलीवर बीम है ए बी। कैंटिलीवर क्या होता है? तो वन एंड इसका फिक्स होता है, अदर एंड जो है वो फ्री होता है। एक बीम जो है ए बी दिया है, shown in the figure, subjected to the point load of 12 kilo newton over a span of 6 metre. 12 kilo newton का इसके ऊपर पॉइंट लोड लग रहा है, 6 मीटर स्पान दिया हुआ है। वैल्यू ऑफ ई जो है modulus of elasticity E is equal to two into ten raise to five newton per M M square. I X X की वैल्यू जो है वो six into ten raise to seven M M raise to four दिया है। Deflection at the free end will be, simple question, deflection at the free end W L cube upon three E I, simple. यदि fix and fix beam, cantilever beam है, पॉइंट लोड फ्री एंड पे ऊपर लग रहा है, तो डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला डायरेक्ट आपको याद रखना है। क्या होता है? W L cube upon three E I. W की वैल्यू आपको 12 किलो न्यूटन दे दी है, एल का वैल्यू आपको 6 मीटर दिया है, उसको एम एम में कन्वर्ट कर लीजिए। थ्री इंटू ई की वैल्यू आपको दी है two into ten raise to five, और आई की वैल्यू भी आपको दे दी है six into ten raise to seven. Simple question, calculate करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मीन्स आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। फॉर्मूला फिर से मैं एक बार वापस से बोल रहा हूँ, फॉर्मूला जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके सोम के अंदर। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के अंदर जितने भी फॉर्मूले हैं वो आपको बेसिक से याद होने चाहिए। तो पॉइंट लोड जो है वो W L cube upon three E I. Point load की वजह से डिफ्लेक्शन, यदि पॉइंट लोड कैंटिलीवर में फ्री एंड पे लग रहा है तो डिफ्लेक्शन जो है वो हो जाएगा आपका W L cube by three E I. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। A floor has a carry a load of 12 kilo newton per metre square. एक फ्लोर है, उसके ऊपर 12 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का लोड लग रहा है। Floor is supported on the rectangular joists each 100 M M wide. Floor जो है सपोर्ट किया गया है रेक्टेंगुलर जॉइंट से, जिसका वॉइड जो है, जो विड्थ है वो 100 एम एम का है, डीप जो है, डेप्थ जो है 300 एम एम का है और लेंथ जो है वो 5 मीटर है। If the maximum stress in the joist should not exceed 8 new-, mega newton per metre square, the centre to centre distance of the joist will be. तो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस आपको पूछा गया है। क्वेश्चन ध्यान से देखिए कि एक फ्लोर है, उसके ऊपर जो लोड लग रहा है 12 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का लोड लग रहा है, मतलब लोड जो है वो एरिया के रिस्पेक्ट में लग रहा है। अब देखिए ध्यान से इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो let H is a distance between the two joints, दो जॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस सपोज करते हैं एल है, तो W load is equal to कितना हो जाएगा 12 into L into H upon L, ठीक है।
डब्लू इंटू जो एरिया है, एरिया के रिस्पेक्ट में लग रहा है, तो एल मतलब लेंथ हो गया और एच मतलब जो है वो दोनों जॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस हो गई। तो एल इंटू एच जो है वो एरिया हो जाएगा और डिवाइड बाय एल करेंगे तो हमें जो है लोड मिल जाएगा। तो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या हो गया, टू एल इंटू एच हो गया, kilo newton per metre, twelve H kilo newton per metre. Sigma maximum, sigma maximum क्या होगा, तो M maximum divided by Z, sigma max यही होता है, बेंडिंग स्ट्रेस में जाएँगे, M maximum divided by stress. Sigma maximum मतलब मैक्सिमम जो स्ट्रेस है, मैक्सिमम जो स्ट्रेस है should not exceed eight mega newton per metre square. तो एट जो है सिग्मा मैक्स आपको दे दिया है। एम मैक्स मतलब मैक्सिमम मोमेंट जो है वो कितना हो जाएगा, W L square upon W L square upon eight हो जाएगा, क्योंकि यू डी एल लोड लग रहा है। मैक्सिमम मोमेंट जो है वो यू डी एल लोड की वजह से लग रहा है। और जेड जो है सेक्शन मॉडुलस जेड जो है वो हो जाएगा आपका B D square upon six, rectangle section है, रेक्टेंगल सेक्शन के लिए सेक्शन मॉडुलस जो है वो B D square upon six हो जाएगा। तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो eight is equal to six W L square upon eight B D square. Value put कर दीजिए, जैसे वैल्यू पुट करेंगे तो सभी वैल्यू पुट करने के बाद जो है एच की वैल्यू आपको मिल जाएगी। एच की वैल्यू जो है वो three hundred twenty M M जितना मिल रहा है। डब्लू हमने निकाला हुआ था ट्वेल्व एच जितना, तो डब्लू हमने यहाँ से कैलकुलेट किया है three point eight four is equal to twelve H, और इसको कैलकुलेट कर लीजिए तो answer will be three hundred twenty M M. थोड़ा सा ये क्वेश्चंस, अ, डिफरेंट था, लाइक दिस आपको कैसे जाना है आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन को कम से कम दो बार पढ़िए, कोई भी एग्ज़ाम के अंदर क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से आपको पढ़ना है। क्वेश्चन पढ़ने के बाद उस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करना है, कैसे उसको सॉल्यूशन करना है। यदि आपके माइंड में वो क्वेश्चन का सॉल्यूशन या फिर कोई ऐसा मेथड आ रहा हो जिससे कि हाँ वो स-, वो क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, तो ही आप उस क्वेश्चन को टच कीजिए, अदरवाइज़ उस क्वेश्चन को उस मोमेंट के लिए लेफ्ट करके आगे के क्वेश्चन की तरफ बढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number twenty seven, a simply supported beam. Question number twenty seven, a simply supported wooden beam hundred M M wide, two hundred fifty M M deep and three metre long is carry a uniformly distributed load of forty kilo newton per metre. Maximum shear stress will be. Okay, simple question है ये तो। <clears throat> एक रेक्टेंगुलर बीम है, रेक्टेंगुलर बीम जो है उसके ऊपर उसकी साइज आपको दे दी है hundred M M wide, two hundred fifty M M deep and three metre long. Okay, three metre long. तो इसके ऊपर यूडीएल लोड लग रहा है बीम के ऊपर, कितना यूडीएल लग रहा है, 40 किलो न्यूटन पर मीटर का यूडीएल लग रहा है, 3 मीटर उसकी लंबी है, तो आपका पॉइंट लोड कितना हो जाएगा, लोड कितना हो जाएगा, शियर फोर्स कितना हो जाएगा, मैक्सिमम शियर फोर्स कितना हो जाएगा। <clears throat> तो मैक्सिमम शियर फोर्स हो जाएगा S is equal to W L by two, तो 60 किलो न्यूटन का मैक्सिमम शियर फोर्स हो गया, ठीक है। और यदि रेक्टेंगुलर सेक्शन है तो टाउ मैक्स कितना हो जाएगा, tau max is equal to 1.5 into tau average. अभी हमने देखा था कि सर्कुलर सेक्शन के अंदर four by three into tau average होता था, रेक्टेंगल सेक्शन के लिए tau max is equal to 1.5 into tau average हो गया। तो 1.5 शियर फोर्स हमने यहाँ से कैलकुलेट कर लिया है, शियर फोर्स 60 आ गया। एरिया जो है वो कितना होगा, एरिया जो है वो बी इंटू डी करना पड़ेगा, क्रॉस सेक्शन एरिया हमें लेना है, क्रॉस सेक्शन एरिया के लिए हमें बी इंटू डी करना पड़ेगा, तो हमें जो है आंसर मिल रहा है 3.6 मेगा पास्कल। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं, question number 28। A simply supported beam of the span is 8 metre. एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसका span 8 metre, carry a uniformly distributed load of 24 kilo newton per metre. 24 kilo newton per metre run over the whole span. पूरे स्पान पे जो लोड लग रहा है यूडीएल लोड वो 24 किलो न्यूटन पर मीटर लग रहा है। The beam is propped at the middle of the span. Beam जो है स्पान के मिडल पर प्रॉप्ड है, मतलब सपोर्ट किया गया है, बी, अ, पॉइंट मिडल के अंदर भी उसको एक सपोर्ट दिया गया है internal. The value of E मतलब modulus of elasticity E is equal to 200 into ten raise to six kilo newton per metre square. I जो है वो 20 into ten raise to minus five M S raise to four. The amount by which propped should yield in order to make all the three reaction equal will be nearly. The amount by which propped should yield in order मतलब कि किस कितने, अ, फोर्स से और यील्डिंग होना चाहिए जिससे कि तीनों रिएक्शन जो है इक्वल हो जाए। All the three reaction equal will be nearly, कितने तक जो है वो इक्वल हो सकते हैं। तो क्वेश्चन ध्यान से देखिए कि एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसका स्पान 8 मीटर का है, करेक्ट, और उसके ऊपर यूडीएल जो लग रहा है वो यूडीएल जो है 24 किलो न्यूटन पर मीटर का यूडीएल लोड लग रहा है। अब आप जो है बोल सकते हैं कि तीनों रिएक्शन इक्वल है, तो R one, R two, R three तीनों इक्वल जो है, और 24 का इसके ऊपर लोड लग रहा है, तो तीनों लोड मतलब three R is equal to कितना हो जाएगा, 24 इंटू एट, इतना जितना हो गया। आर की वैल्यू जो हो गई वो 64 किलो न्यूटन का आ गया। ओके, are जो है 64 किलो न्यूटन का आ गया।
Amount by which propped should yield, मतलब कि आपको डिफ्लेक्शन निकालना है, कितने अमाउंट से यील्डिंग होने वाला है वो आपको निकालना है, ठीक है। कहाँ पे निकालना है, तो जहाँ पर आपका प्रॉप्ड लग रहा है वहाँ पे। Deflection at the B, B के ऊपर आपको क्या करना है, डिफ्लेक्शन निकालना है। <clears throat> बी के ऊपर डिफ्लेक्शन निकालना है। तो बी पॉइंट के ऊपर यदि हमें डिफ्लेक्शन निकालना है तो सबसे पहले यूडीएल की वजह से कितना डिफ्लेक्शन होगा, सिंपली सपोर्टेड बीम है और उसके ऊपर यूडीएल लोड लग रहा है तो डिफ्लेक्शन कितना होगा, तो five upon three eighty four W L S two four upon E I, यही होता है यूडीएल की वजह से deflection. Five upon three eighty four W L S two four upon E I. और पॉइंट लोड की वजह से कितना डिफ्लेक्शन होता है सिंपली सपोर्टेड बीम के अंदर, तो W L cube upon forty eight E I. अब बात यह है कि जो यूडीएल लोड लग रहा है वो डाउनवर्ड में लग रहा है और पॉइंट लोड जो है वो अपवर्ड लग रहा है, तो यूडीएल की वजह से जो डिफ्लेक्शन आएगा, पॉइंट लोड की वजह से जो डिफ्लेक्शन आएगा, दोनों को माइनस करेंगे तो हमें जो है एक्चुअल डिफ्लेक्शन जो है बी के ऊपर मिलेगा। तो सिंपली सपोर्टेड बीम के अंदर यूडीएल लोड यदि लग रहा हो तो डिफ्लेक्शन की वैल्यू आएगी five upon three eighty four, five upon three eighty four W L raise to four upon E I, W L raise to four upon E I minus R की power, W L cube upon forty eight E I. कर दीजिए answer calculate, one upon E I common ले लीजिए, five upon three eighty four, W की वैल्यू है ट्वेंटी फोर, एट जो है इसका स्पान है, आर की वैल्यू हमने कैलकुलेट किया है सिक्सटी फोर, एट जो है वो एल स्पान है, फोर्टी एट ई आई हमने बाहर निकाल दिया है, ई की वैल्यू भी आपको दिया हुआ है, आई की वैल्यू भी दिया हुआ है। सॉल्यूशन करेंगे, आंसर जो है मिल रहा है फोर्टीन पॉइंट नाइन एम एम। कितना मिल रहा है, फोर्टीन पॉइंट नाइन एम एम। तो आप यहाँ पे चेक कर पा रहे हैं फोर्टीन पॉइंट नाइन मतलब ऑलमोस्ट ये फिफ्टीन एम एम के जितना मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number twenty nine. A cantilever beam A B C is A C B has A fix and A fixed and subjected to the point load P at the free end B. A जो है वो फिक्स है और बी के ऊपर पॉइंट लोड लग रहा है P. The C point is a mid point, बीच में एक सी पॉइंट है, <clears throat> is mid point of A B and the moment of inertia of the A C is twice that of the C B.
जो A C moment of inertia of A B, A B का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है टू आई है और सी बी का जो है वो आई है। कहने का मतलब है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है ए बी का वो डबल है as compare to C B. The deflection at the free end will be, तो फ्री एंड मतलब बी पॉइंट पर डिफ्लेक्शन कितना होगा वो कैलकुलेट करना है। तो कैंटिलीवर बीम जैसा कुछ दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पे चेक कर पा रहे हैं। तो डिफ्लेक्शन, डिफ्लेक्शन हमें पूछा गया है। <clears throat> तो एक चीज़ हमें ध्यान रखना है कि यदि बी पॉइंट पर, बी पॉइंट पर यदि हमें लोड लग रहा है, पी लोड लग रहा है और ए जो है फिक्स है, तो इसका यदि हम लोग सी पॉइंट पर कितना होगा तो हाफ मोमेंट कैरी करेगा, तो इसका जो मोमेंट हो जाएगा वो पी एल बाई टू जितना हो जाएगा। यहाँ पे इसको हमने यहाँ पे शिफ्ट किया है सी पॉइंट पे, तो ये पी शिफ्ट होगा और मोमेंट जो है वो पी एल बाई टू हो जाएगा। तो theta at the C, C पर थीटा हमें यहाँ पे, चलिए डिफ्लेक्शन निकालने के लिए हम लोग सबसे पहले कहाँ जाएंगे, हमें जो है बी पॉइंट पे डिफ्लेक्शन निकालना है। तो एक तो डेल्टा सी होगा, deflection at the C plus deflection at the C, फिर, अ, इसमें theta C into L by two, theta C into L by two करना पड़ेगा। Means, slope at the C, मतलब ये डिस्टेंस देखो, तीन डिस्टेंस आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तीनों डिस्टेंस का कैलकुलेशन करना पड़ेगा। आइए ध्यान से देखते हैं। थीटा एट द सी तो P L by two into L by two upon two E I, means इस पॉइंट लोड की वजह से ये जो लोड लग रहा है पी एल बाई टू इस मोमेंट की वजह से, तो मोमेंट क्या हो जाएगा, M into M into L by two E I होता है, M L by two E I होता है। एम जो है वो पी एल बाई टू है और एल की वैल्यू जो है वो एल बाई टू हो जाएगी, half upon two E I plus point load की वजह से W L square upon four E I होता है, W L square upon four E I. अब यहाँ पे भी बात करते हैं तो, अ, इधर ई आई जो है वो आई है, इधर टू आई है, वो भी ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो P, uh, P L square upon four E I calculate कर लीजिए, तो P L square upon eight E I और P L square upon sixteen E I. तो आंसर जो है थीटा सी आ रहा है three P L square upon sixteen E I. Delta C की बात करेंगे तो मोमेंट की वजह से डब्लू पॉइंट लोड है तो W L square upon, W मतलब moment, sorry, M L square upon M L square upon four E I plus W L cube by three E I. M L square जो है W L cube by three E I, ठीक है। Delta at the C, deflection C के ऊपर, तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन एट सी जो है आ रहा है five P L cube upon ninety six E I. अब इसको प्लस कर दीजिए तो delta C plus theta C into L by two plus delta dash. तो यहाँ पे हमारा जो आंसर मिल रहा है deflection at the B nine P L cube upon forty eight E I. चलिए the question number thirty, a beam of the uniform cross section simply supported at the end carry a concentrated load W at the mid span. If the end of the beam are fixed and only load P is applied at the mid span, that the deflection at the center remains the same, the value of the load P will be. एक देखिए सिंपली सपोर्टेड बीम है और उसके ऊपर सेंटर पॉइंट लोड लग रहा है, L by two L by two हो जाएगा। पॉइंट लोड की वजह से डिफ्लेक्शन जो है वो डेल्टा वन जितना आएगा। अब हमें पूछा है कि हम कितना लोड नीचे से लगाएँ कि डिफ्लेक्शन जो है वो सेम हो जाए। तो डेल्टा जो है वो कितना हो जाएगा, W L cube upon forty eight E I. Centre point load, centre point load की वजह से जो डिफ्लेक्शन आता है वो W L cube upon forty eight E I आता है सिंपली सपोर्टेड बीम है। तो हमें जो है लोड कितना लगाना पड़ेगा वो हमें देखना है for the fix beam. <coughs> Deflection जो है W L cube by forty eight E I होता है। फिक्स बीम के लिए W L cube by one ninety two E I आता है। फिक्स बीम के लिए W L cube by ninety two E I आएगा। तो delta one is equal to delta two कर दीजिए तो W two is equal to four W one आएगा। W two is equal to four W one आएगा। तो आंसर जो है वो फोर डब्लू आएगा। क्वेश्चन ये था कि एक क्रॉस सेक्शन है, यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन, जो simply supported beam concentrated point load लग रहा था। If the end of the beam are the fix, यदि बीम का एंड फिक्स कर दिया जाए and only P load is applied at the mid span, the deflection at the centre remains the same. तो सेंटर पे डिफ्लेक्शन सेम है तो वैल्यू ऑफ पी निकालना था, कुछ नहीं था। एक बार हमें सिंपली सपोर्टेड के लिए डिफ्लेक्शन देखना है तो सिंपली सपोर्टेड बीम हो और सेंट्रल पॉइंट लोड हो तो डिफ्लेक्शन क्या आ जाएगा, W L cube by forty eight E I, W L cube by forty eight E I. और यदि फिक्स बीम है और सेंटर पॉइंट लोड लग रहा है तो W L cube by one ninety two E I, W L cube by one ninety two E I आता है।
ओके, इसके बाद फिर, अ, delta one is equal to delta two कर दीजिए तो आपको लोड के बीच में रिलेशन मिल जाएगा। Question number 31, two wheel load, two wheel load 200 kilo newton and 80 kilo newton spaced at 2 metre apart move on the span of girder of 16 meter. If any wheel load can lead the other, maximum bending moment that can occur at the section of 6 meter from the left end will be. अब दो व्हील लोड है, ठीक है, बीम जो है वो ऑलमोस्ट सिंपली सपोर्टेड बीम है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दो व्हील लोड, एक जो है वो 200 किलो न्यूटन का है, दूसरा जो है वो 80 किलो न्यूटन का है। दोनों के बीच में डिस्टेंस जो है वो 2 मीटर का है। 200 किलो न्यूटन, 80 किलो न्यूटन, 2 मीटर का डिस्टेंस है और लेफ्ट से 6 मीटर है। आप यहाँ पे डायग्राम देख पा रहे हो, इसका यूडीएल डायग्राम हमें बनाना है, आई, I L D diagram बनाना है, इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम। तो इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम जो बनाएंगे <clears throat> तो आप यहाँ पे चेक कर पा रहे हो 6 मीटर ये है, 2 मीटर ये है और 8 मीटर ये है, ठीक है। तो इसका जो ऑर्डिनेट्स हमें कैलकुलेट करना है, ऑर्डिनेट्स कैसे कैलकुलेट करेंगे आप जो है देख पा रहे हैं। तो स्लोप जो है वो टेन अपॉन सिक्सटीन हो जाएगा, टोटल 16 है, ठीक है, टोटल 16 है। तो इसकी जो हाइट है वो यहाँ पे कैलकुलेट की गई है, चेक कर पा रहे हैं आप। एक चीज़ और ध्यान रखिए, for the maximum bending moment at the C the place 200 kilo newton at the section C and the load of 80 kilo newton should be placed at the right of the section C because slope of the BC is less, so the ordinate will be more. The maximum, maximum bending moment कितना होगा, तो W into six, ten into six upon sixteen means W के नीचे का जो ऑर्डिनेट है वो, ओके, प्लस 80 के नीचे का जो ऑर्डिनेट है वो, दोनों को सॉल्व कर लीजिए, आपको मिल जाएगा वैल्यू। चलिए आज की क्लास को हम लोग यहीं तक समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग क्वेश्चन नंबर 32 से डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। यदि आपको वीडियो, अ, समझ में आया है, यदि आपको क्लासेस में कुछ चीज़ें समझ में आ रही हैं तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और यदि किसी भी चीज़ कोई भी पॉइंट नहीं समझ में आया है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में अपना महत्वपूर्ण सजेशन और फीडबैक दे सकते हैं। Thank you very much for watching this video. Keep watching, keep sharing. Thank you.